नमस्कार दोस्तों, welcome to Jitender Rajput fit club. आशा करता हूं आप सब लोग बिल्कुल ठीक हैं और स्वस्थ हैं। तो दोस्तों आज आपने देखा जैसे कि थंबनेल में दिया हुआ है कि टेस्टोस्टेरोन के बेनिफिट्स क्या हैं, उसको वो कैसे लो होता है बॉडी में आपके, उसके सिम्टम्स क्या हैं और आपको कैसे पता चलेगा टेस्टोस्टेरोन आपके बॉडी में कम है या ज़्यादा है, कैसे। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे इसी के बारे में फुल डिटेल में। सबसे पहले बात करते हैं कि टेस्टोस्टेरोन होता क्या है। दोस्तों टेस्टोस्टेरोन एक मेल हार्मोन है जो कि मेल और फीमेल दोनों के अंदर होता है। फीमेल्स के अंदर थोड़ा कम होता है, मेल मेल का ये मेल मेन हार्मोन होता है जो आपकी ऑप्टिमम हेल्थ के लिए जिम्मेवार होता है। आपके सारे हार्मोन्स को, सारे ग्लैंड्स को रेगुलेट करता है ये। आपकी टोटल वेलबींग के लिए आपका टेस्टोस्टेरोन का लेवल ऑप्टिमम होना आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों टेस्टोस्टेरोन आपकी लाइफ को कैसे अफेक्ट करता है, स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बिगिनिंग से। टेस्टोस्टेरोन की जो रेंज है आपकी बॉडी में वो तीन सौ टू बारह सौ नैनोग्राम पर डेसीलीटर होनी चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप जाइए और लैब में जाके अपना टेस्ट कराइए, नहीं दोस्तों, आपको खुद भी आप उसको चेक कर सकते हैं कि आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल लो है या ऑप्टिमम है या ठीक है, आप पता लगा सकते हैं अपने आप। हम आगे बात करेंगे इसके बारे में। लेकिन सबसे पहले आजकल एक और मैं चीज़ देख रहा हूँ कि काफ़ी सारे लोग यूट्यूब पे आ, बहुत सारी चीज़ें बताते हैं टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने के लिए और क्या क्या करना चाहिए आपको। वो सब अपनी अपनी जगह ठीक है, उनसे मुझे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। बट दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आपको उन सब चीज़ों को लेने की ज़रूरत भी है या नहीं है। जिससे कि मुझे लगता है कि कुछ लोग जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं, जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल, मैं नहीं समझता कि जो बच्चे बीस साल से कम उम्र के हैं उनको कोई भी कोई भी ड्रग ऐसी लेने की ज़रूरत है, ना ही वो आयुर्वेदिक ना होम्योपैथिक, ना उनको कोई भी ऐसी टैबलेट लेने की ज़रूरत है जिससे उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल ऊपर नीचे या कुछ भी उसमें छेड़खानी हो। बिल्कुल उनको ज़रूरत होती ही नहीं है, because उनकी एज के अकॉर्डिंग उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल बिल्कुल ऑप्टिमम होता है। लेकिन हाँ, कुछ केसेस ऐसे आए हैं अभी रिसर्च में, क्योंकि अब हमारे देश में, अमेरिका में तो था ही पहले भी, अब हमारे देश में भी होने लग गया है चाइल्ड ओबेसिटी। कुछ बच्चों के अंदर इतनी ज़्यादा चाइल्ड ओबेसिटी होती है जिनका टेस्टोस्टेरोन लेवल लो पाया गया है। बट दोस्तों वो किसी बुरी आदत की वजह से नहीं है, उनकी सिर्फ सेडेंटरी लाइफस्टाइल से है, क्योंकि वो सारा दिन बच्चे पढ़ते रहते हैं, लैक ऑफ एक्टिविटी है। अगर वो बच्चे अपना पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा टाइम अपनी फिजिकल एक्टिविटी पे लगाएंगे तो वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएंगे। उनको किसी भी ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है या किसी दवाई को खाने की ज़रूरत नहीं है, उनको सिर्फ फिजिकल एफर्ट करना है। डेली थर्टी, फोर्टी या one hour workout is enough for them. Just उनको थोड़ा सा अपना फैट लेवल रिड्यूस करना है एंड गुड ईटिंग हैबिट, बस, कोई मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है। ये तो हुई बात अंडर ट्वेंटी एजेस की। अब बात करते हैं अबाउट ट्वेंटी जो अडल्ट्स हैं। तो दोस्तों उनमें भी मैं समझता हूँ कि जो तीस से भी ऊपर, जो पैंतीस साल के लोग हैं मेल्स, उनको थोड़ा बहुत ऐसा इफेक्ट फील होता होगा कि उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल लो हो गया है, क्योंकि उन लोगों को ऐसा फील होता है कि उनकी सेक्सुअल एक्टिविटी कम हो गई है या उनकी जो मेल ऑर्गन्स की इरेक्शन है वो कम हो गई है या उनका और स्ट्रेंथ कम हो गई है, उन चीज़ों से उनको लगता है। लेकिन नहीं दोस्तों, उनका जो सबसे कल्प्रिट है टेस्टोस्टेरोन लो होने का, वो है स्ट्रेस। दोस्तों अबाउट थर्टी एजेस के लड़कों के अंदर जिनके अंदर भी टेस्टोस्टेरोन लो पाया गया है, उसका मेन रीज़न, मेन कल्प्रिट, मुख्य कारण स्ट्रेस है। जिन लोगों के अंदर स्ट्रेस नहीं होता है उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल नहीं लो हो जाता है बिल्कुल भी। वो एज के अकॉर्डिंग थोड़ा डिक्लाइन जरूर होता है, लेकिन उनमें किसी कमी की वजह से नहीं होता है वो रिड्यूस। आपको एक एग्जाम्पल मैं देता हूँ। आज से चालीस साल पहले जो लोग खेती बाड़ी करते थे, ठीक है, उनको कभी नहीं पता होता था कि उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल डाउन है या ज़्यादा है या बढ़ गया या कम हो गया, उनको पता ही नहीं होता, because it was very normal and relaxed, क्योंकि वो मेंटली रिलैक्स होते थे। दोस्तों इस बात को आप समझना, जितना आपका पीस ऑफ माइंड होगा, मेंटली आपका रेस्ट रिलैक्स रिलैक्स होगे ना आप, उतना ही ज़्यादा आप हर चीज़ में एक्टिव रहोगे, आपका फोकस लेवल बेटर रहेगा, आपका मूड अच्छा रहेगा, आपकी हेल्थ बेटर रहेगी, ओवरऑल वेलबींग रहेगी आपकी। और वो सिर्फ because of low stress level. Low stress is related to low testosterone. अब आप उस स्ट्रेस को कैसे घटाएंगे? कुछ लोग स्ट्रेस को घटाने के लिए क्या करते हैं, अल्कोहल, स्मोकिंग, ये सब, ताकि उनका स्ट्रेस घट जाए। नहीं दोस्तों, वो स्ट्रेस बस्ट करते ही हैं आपका, लेकिन सिर्फ एक घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, चार दिन के लिए, दो दिन के लिए, बस। नहीं दोस्तों, ऐसे स्ट्रेस लेवल से आपको बचना है और आपको जेन्युइनली अपना स्ट्रेस रिलीव करने के लिए you have to engage yourself in physical activity. किसी भी टाइप की आप एक्टिविटी करो, जिसमें मुख्य तौर पे है वेट लिफ्टिंग। वेट लिफ्टिंग से आपकी मसल्स के ऊपर, बोन के ऊपर जो स्ट्रेस आता है वो आपके टेस्टोस्टेरोन को रेज करने में बहुत हेल्प करता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पसंद नहीं करते हैं वेट लिफ्टिंग करना या कोई अदर एक्टिविटी करना पसंद करते हैं। तो मेरा कहने का मतलब दोस्तों ये है कि आपको कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी करनी है।
जिससे आपका नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बढ़िया रहे और मेंटेन रहे। अब बात करते हैं डाइट की, कि डाइट में आप ऐसा क्या खा सकते हैं जिससे आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़िया रहे। दोस्तों हेल्दी डाइट क्या होती है? हेल्दी डाइट वो होती है जिसमें good amount of protein, good amount of fat, good amount of complex carbohydrate, simple carbohydrate, सब कुछ होना चाहिए थोड़ा थोड़ा। और उसमें आपको बचना है junk food, fast food, fried stuff, या जो भी आपको बाहर ऊट पटांग की चीज़ें खाने के लिए मिलती है उनसे बचना है आपको। रेगुलर डाइट खानी है आपको, कोई ज़्यादा हाई फैशनेबल नहीं खानी है। सुबह ब्रेकफास्ट में जैसे नॉर्मली लोग खाते हैं, आप अगर नॉन वेज खाते हैं तो आप एग, ब्रेड, दूध, नट्स, ये सब चीज़ें खाएंगे। लंच नॉर्मल दाल, रोटी, चपाती, सब्जी। लोग चिकन खाते हैं तो आप चिकन राइस खाएंगे। इवनिंग में आप लोग थोड़ा सा फ्रूट, फ्रूट सैलेड या फ्रूट जूस पियेंगे। डिनर में भी आप नॉर्मल जैसे आपने लंच किया वैसे ही खाएंगे, स्प्राउट्स ऐड करेंगे अपनी डाइट में। इस टाइप से ही आपको खाना है, उसके लिए कोई स्पेशल खाने की ज़रूरत नहीं है आपको। हाँ, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो स्पेशली आपकी हेल्प करती हैं, जैसे कि फ्रूट्स में अगर आप लो तो एक पोमोग्रेनेट एक ऐसा फ्रूट है जो आपके स्पर्म काउंट बढ़ाता है और टेस्टोस्टेरोन लेवल को रेज करता है, तो इस टाइप के फूड आप ऐड कर सकते हैं। वॉलनट्स हैं, आलमंड्स हैं, इनके अंदर वो ओमेगा एसिड होता है, फैट, जो बहुत ही एसेंशियल होता है आपकी बॉडी में नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बूस्ट करने के लिए। दोस्तों इसके सिम्टम्स क्या क्या होते हैं? सपोज़ आप एक पैंतीस साल के आदमी हैं या तीस साल के हैं या आप और फोर्टी के मान लीजिए। दोस्तों आपको क्या लगना स्टार्ट हो जाएगा? आपको लगेगा कि मेरे को हमेशा थकान रहती है, काम में मन नहीं लगता है, मूड स्विंग्स होते हैं, नींद ठीक नहीं आती है, अगर आप वेट लिफ्टिंग भी करते हैं तो आपकी स्ट्रेंथ कम हो गई है और इरेक्शन लेवल कम हो गया है, सेक्सुअल डिज़ायर कम हो गई है। ये सारे सिम्टम्स होते हैं आपके अंदर low testosterone के। इनफैक्ट कुछ लोगों को लूज चेस्ट रहती है, जिसको मेल बूब्स कहते हैं, वो भी एक तरीके से low testosterone की वजह से ही होता है। तो दोस्तों ये हो गए सिम्टम्स। अब आप इनको ठीक कैसे करेंगे? सपोज आपको कुछ मेडिसिन ऐसी चाहिए जिससे कोई साइड इफेक्ट ना हो आपको और आपका टेस्टोस्टेरोन भी नेचुरल लेवल पे या ऑप्टिमम लेवल पे आ जाए। तो दोस्तों उसके लिए जो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, उसमें मैं पर्सनली भी जो यूज़ करता हूँ वो ये है, मैं कुछ होम्योपैथिक एंड कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन यूज़ करता हूँ, ठीक है, जो जनरल वेलबींग के लिए होती है, जो एक्चुअल में स्ट्रेस बस्टिंग का काम करती है। इनडायरेक्टली क्या हुआ, देखो मैंने बताया था आपको कि ये स्ट्रेस से रिलेटेड है, वो आपका स्ट्रेस घटाएंगी, आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल लेवल अपने आप ठीक हो जाएगा। अब स्ट्रेस आपका दो चीज़ों से घटता है, एक तो वर्कआउट करके और एक आ, ये जो मैं अभी मेडिसिन आपको बताने वाला हूँ, अगर कुछ लोगों को लगता है कि उनका low testosterone लेवल है तो वो इनसे भी रिड्यूस कर सकते हैं अपना स्ट्रेस लेवल। जैसे होम्योपैथिक में अगर आप जाएं तो एक अल्फा अल्फा टॉनिक, एक yohimbine और एक ट्राइबुलस। ये तीन चीज़ें आप होम्योपैथिक की बाय कर सकते हैं, जिनकी डोजेस होती हैं आपको तीनों की आपका टिंचर आता है इसके अंदर लिक्विड फॉर्म में, वो आप टेन टेन ड्रॉप्स तीनों की दिन में तीन बार लेना है आपको, एम्प्टी स्टमक, मतलब खाना खाने के एक डेढ़ घंटे के बाद, समझ गए। ये तो हुई होम्योपैथिक की बात। अगर आपको आयुर्वेद में कुछ यूज़ करना है तो उसके लिए आप अश्वगंधा, शिलाजीत, शतावर, इन तीनों का पाउडर आप मिक्स कर लीजिए और सुबह शाम एक एक गिलास दूध में एक एक चम्मच डाल के पीजिए। हल्का गर्म दूध पी सकते हैं आप, ठंडे दूध में नहीं पीना उसको, हल्का गर्म दूध में। अश्वगंधा, शिलाजीत, शतावर, इन तीनों का पाउडर मिक्स करके आप डाल लीजिए, एक एक छोटा चम्मच दूध में, वो पी सकते हैं। Very good for your joints, आपका रिड्यूस होगा स्ट्रेस लेवल और आपका नेचुरल टेस्टोस्टेरोन बिल्ड होना शुरू हो जाएगा, स्ट्रेंथ फील होगी आपको, अच्छी नींद आएगी उससे आपको। अब एक और चीज़ होम्यो आयुर्वेदिक में ही जिसको बोलते हैं गोक्षुरा, सबको पता है उसके बारे में, हिमालय का भी आता है और अदर कंपनीज का भी आता है, जिसको इंग्लिश में ट्राइबुलस कहते हैं। वो आप thousand M G to fifteen hundred M G तक ले सकते हैं। जो एथलीट्स हैं, जो नॉन एथलीट लोग हैं उनके लिए seven hundred M G enough है। वो आपका यूरिनरी ट्रैक्ट भी क्लीन रखता है, आपकी किडनी को भी क्लीन रखता है और नेचुरली आपके टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करता है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं अपने normal day to day life में। आप इनको ऑन एंड ऑफ यूज़ करेंगे, जैसे आपने टू मंथ यूज़ किया, आप उसके बाद टू वीक का गैप दे सकते हैं। तो दोस्तों ये थी सारी टेस्टोस्टेरोन को रेज करने की बातें, आप कैसे एक ऑप्टिमम टेस्टोस्टेरोन लेवल गेन कर सकते हैं अपनी बॉडी में, मेंटेन कर सकते हैं, और जिससे आपका मूड अच्छा रहेगा, आपकी बोन डेंसिटी बढ़ेगी, आपका आपकी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, आपके हेयर क्वालिटी, आपकी स्किन क्वालिटी, आपके जॉइंट्स बेटर हो जाएंगे। तो सब चीज़ें आपकी धीरे धीरे नॉर्मलाइज होनी शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों अब मेरे ख्याल से काफ़ी चीज़ें कवर हो गई हैं इसमें। और एक मैं दोस्तों आपको एक चेतावनी मैं दे देना चाहता हूँ, आजकल यंगस्टर्स में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम low testosterone की किस वजह से है, उसका मुख्य कारण है स्टेरॉइड। दोस्तों वो स्टेरॉइड लेते हैं, उसके बाद उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल डाउन जाता है। उससे पहले वो ठीक होते हैं, स्टेरॉइड लेते हुए भी वो ठीक रहते हैं, उसके बाद उनका घट जाता है और जो रिवर्स होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो दोस्तों एक स्टेरॉइड का एक एक फेस है ये, पहले आपको बहुत बढ़िया से बढ़ा के देगा टेस्टोस्टेरोन आपका, you will feel it good, enjoy, pump, workout, मेहनत, स्ट्रेंथ, सब कुछ आपको फील होएगी। जब आप उसको बंद करोगे you will feel low low energy, depressed, आपके मूड स्विंग होएंगे, low erection, low sex desire, ये सारी चीज़ें आपकी शुरू हो जाएंगी। और उसको रिवर्स होने में बहुत टाइम लगता है दोस्तों, आपको छः से एक साल तक लग सकता है, छः महीने से एक साल तक में वो चीज़ें रिवर्स होती हैं।
बट आपको जैसे मैंने ये चीज़ें बताई हैं आयुर्वेदिक एंड होम्योपैथिक, ये चीज़ें आप कंटिन्यू रखते हैं साथ में या फिर उसके बाद यूज़ करते हैं तो काफ़ी हद तक हेल्प हो जाती है और आप बच जाते हो साइड इफ़ेक्ट से। और जितना हो सके ना ही लो तो सबसे बेस्ट है। तो मेरी एडवाइस तो ये रहेगी आपके लिए। तो दोस्तों ये था मेरा टेस्टोस्टेरोन के बारे में जो मैंने अभी तक सीखा है और जो आज तक मैंने इसके बारे में समझा है। आप ज़रूर ट्राई कीजिए, अपने लाइफस्टाइल को चेंज करने की कोशिश कीजिए और स्ट्रेंथ ट्रेनिंग ज़रूर कीजिए, अपने लिए टाइम निकालिए। स्ट्रेंथ ट्रेनिंग से आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल नेचुरली गेन होता है। ये दवाइयाँ मैंने आपको बताई हैं, मेडिसिन्स, ये भी आपकी काफ़ी हेल्प करेंगी, जो आप जिससे आपकी स्लीप इंप्रूव हो जाएगी। और दोस्तों एक और चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट, आप जिस बॉडी के अंदर रहते हैं, आप उस आपके बॉडी के अंदर एक आत्मा रहती है, इनर सोल। तो आप मेडिटेशन जरूर करना उस थोड़ी देर अपने इनर सोल के लिए। अभी तक सब कुछ जो हो रहा है वो आउटर बॉडी के लिए हो रहा है, मसल मास, बॉडी, बोन, इन सब के लिए हो रहा है, बालों के लिए, आइस वाइस, इन सब के लिए हो रहा है। लेकिन फॉर your internal soul, जो आपकी सोल है, जो आप खुद हो, वो उसके लिए भी थोड़ा सा वर्कआउट ज़रूरी है, जिसे कहते हैं मेडिटेशन। अगर आप दस मिनट में मेडिटेशन करते हैं तो आपका stress level almost thirty percent down हो जाता है। तो दोस्तों इसको प्लीज़ अपनी हैबिट बना लीजिए। रात को सोने से पहले आप कर सकते हैं, सुबह सुबह उठ के कर सकते हैं। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, टेस्टोस्टेरोन के बारे में यही था मेरे पास। आपको कोई अगर क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, बताइए। I am there to always reply you. अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखिए, बुरी आदतों से बचिए। जय हिंद।